उनके एयर सर्कुलेशन को आपको घटाना है, बढ़ाना है, तो जस्ट इन लीवर के माध्यम से आप इसके किसी भी फैन की हवा को कम या ज़्यादा कर सकते हो।
मतलब आपका ट्रैक्टर
यदि 540 आरपीएम में चल रहा है और thresher के राउंड भी यदि मान लो 540 है, तो भाई साहब आप यदि इनको शिफ्ट करते हैं बेल्टों को तो 540 आरपीएम में इस thresher के जो है 750 राउंड तक बन जाते हैं। मतलब किसान भाई और ट्रैक्टर के आरपीएम सेम रहेंगे, आप इसके फैन की स्पीड को कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं ट्रैक्टर के सेम या आइडियल आरपीएम।
नमस्कार किसान।
किसान भाइयों, आज की फिर एक नई वीडियो में स्वागत है एक नए multi crop thresher farmland multi crop thresher के साथ में। किसान भाइयों, वैसे तो ये जो multicrop thresher है हर तरह की फसल को निकालने के लिए जाना जाता है। उसी के साथ साथ मैं आपको एक चीज़ बता दूं दोस्तों, Farmland जो multicrop thresher है भाई साहब, चाहे malwa multicrop thresher हो या Farmland multicrop thresher हो, दोनों भाई साहब एक ही कंपनी रन आउट करती है, वो है भाई साहब malwa एग्रो इंडस्ट्रीज। किसान भाई उसकी संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, क्या कैसी सब्सिडी होने वाली है, कौन कौन सी फसलों को निकालने में सक्षम है। इससे आप गीली से गीली और सूखी से सूखी हर तरह की फसल जो है निकाल सकते हैं। पूरी जानकारी देंगे, वीडियो पे बने रहिएगा, वीडियो को लाइक फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले तो हम बात करें किसान भाइयों इसके स्पेशल फीचर्स की, तो कंपनी ने भाई साहब इसके अंदर जो पुल्ली वगैरह है ना, तीन स्टेज वाली पुल्ली कंपनी ने इसके अंदर दी हुई है, जिसके कारण किसान भाइयों ये जो है कम से कम एचपी का ट्रैक्टर के में भी जो है अच्छी और लाइट वेट परफॉर्मेंस के साथ में चलता है। उसी के साथ जो बेरिंग्स वगैरह है आपको स्प्लिट टाइप बेरिंग्स इसके अंदर देखने के लिए मिल जाता है किसान भाइयों, जिसके अंदर काम करना बड़ा आसान होता है। झूला के अंदर जो है कंपनी ने आपको मल्टीपल सेटिंग्स दी हुई है, आपको झूले की चाल को घटाना है बढ़ाना है वो चीज़ें आप कर सकते हैं। उसी के साथ साथ किसान भाइयों आप इसके एलिवेटर को उतारना चाहते हैं, चढ़ाना चाहते हैं, उसके लिए भी आपको एक यहाँ पर हैंडल्स मिल जाता है, जिसके माध्यम से आप इसकी साइड टोकरी को बड़ी आसानी से ऊपर और नीचे कर सकते हैं। उसी के साथ साथ किसान भाइयों हम बात करें, जब आप इसमें गीली से गीली और सूखी से सूखी हर तरह की क्योंकि क्रॉप निकालने वाले हैं, तो कई बार क्या होता है किसान भाइयों इसके अंदर जो हमारा ड्रम जाल वगैरह रहता है उसके अंदर कभी कभी आपने देखा होगा कुछ चोक वगैरह हो रही हैं, जैसे पत्तियां वगैरह गीली पत्तियां वगैरह चोक हो रही हैं, तो उन चीज़ों को आप यहाँ से जो है प्रॉपरली देख सकते हैं। उसी के साथ साथ किसान भाइयों इसके अंदर जो है कंपनी ने सिंगल पीस यूसी बेरिंग लगाया हुआ है, जो कि भाई साहब क्रॉप को अंदर और आगे की तरफ ढकेलने का काम करता है। इससे जो क्रॉप होती है अधिक से अधिक मात्रा में आगे की तरफ बढ़ती हुई चली जाती है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों यहाँ पर जो भाई साहब हमारा मेन रोल आउट होने वाला है, जिसको हम भाई साहब ड्रम जाल बोल देते थे, तो यहाँ पर जो सिस्टम है कंपनी ने सपाट सिस्टम दिया हुआ है, जिससे ये पराली के डंठल को भाई साहब 30 से 35 फीट और 35 से 40 फीट तक फेंकने में लगभग लगभग सक्षम होता है, जिसके कारण किसान भाइयों पास में जो है पराली का ढेर वगैरह नहीं लगता। उसी के साथ साथ किसान भाइयों आपको इसके ड्रम जाल की सेटिंग्स वगैरह करनी है, गीली फसल के हिसाब से, सूखी फसल के हिसाब से, तो वो ड्रम जाल्स वगैरह की सेटिंग्स आप इन दो नटों के माध्यम से कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको पूरा की पूरा ड्रम खोलने की आवश्यकता पड़ने वाली है। साथ ही साथ किसान भाइयों आपको यहाँ पर कुछ ड्रम्स जाल वगैरह भी मैं थोड़ी बहुत सेटिंग करनी है, इनके फैनों वगैरह में कुछ सेटिंग्स वगैरह करनी है, फैन वगैरह खोल के देखने हैं, तो यहाँ से भाई साहब आप इन लॉक्स के माध्यम से इसको ओपन करके क्लोज करके देख सकते हो। उसी के साथ साथ किसान भाइयों यहाँ पर कंपनी ने जो है भाई साहब low high medium three stage या भाई साहब कहना चाहिए तीन तरह के राउंड में वर्क करने वाली तीन स्टेज वाली पुल्ली लगाई हुई है। इससे होता क्या है किसान भाइयों, ये जो पुल्ली की स्पीड होती है, हमें ट्रैक्टर के आरपीएम के हिसाब से इस thresher की स्पीड घटाना या बढ़ाने से मतलब नहीं होता। मतलब आपका ट्रैक्टर यदि 540 आरपीएम में चल रहा है और thresher के राउंड भी यदि मान लो 540 है, तो भाई साहब आप यदि इनको शिफ्ट करते हैं बेल्टों को तो 540 आरपीएम में इस thresher के जो है 750 राउंड तक बन जाते हैं। मतलब किसान भाइयों ट्रैक्टर के आरपीएम सेम रहेंगे, आप इसके फैन की स्पीड को कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं ट्रैक्टर के सेम या आइडियल आरपीएम पे। उसी के साथ साथ किसान भाइयों यहाँ पर जो एलिवेटर हमारा होने वाला है, ये करीब करीब सात से आठ फीट स्टैंडर्ड साइज का लगभग लगभग आपको इसके अंदर जो है एलिवेटर देखने के लिए मिलता है, जो कि एक स्टैंडर्ड साइज है। और इसके अंदर भी कंपनी ने जो है किसान भाइयों आपको मल्टीपल एडजस्टमेंट दी हुई है। जी हाँ किसान भाइयों, आप इस हैंडल के माध्यम से इस एलिवेटर को ऊपर उठाना चाहते हो, नीचे करना चाहते हो, वो चीज़ें भी जो है आप इस हैंडल के माध्यम से कर सकते हो। उसी के साथ साथ किसान भाइयों malwa हो चाहे Farmland, भाई साहब ब्रांड एक है, लेकिन मैं Farmland की यदि बात करूं भाई साहब तो दाना सफाई के ऊपर भी भाई साहब मुख्य रूप से काम करता है। तो यहाँ पर दाना सफाई के ऊपर जो है आपको सिंगल जाली वगैरह इसके अंदर देखने के लिए मिल जाती है, जिससे दाने वगैरह की जो क्वालिटी है आपको काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलेगी। उसी के साथ साथ किसान भाइयों जो कुछ टूटा फूटा डंठल वगैरह है वो यहाँ से आने वाला है। साथ ही साथ आप यदि कुछ एयर वगैरह की एडजस्टमेंट लेना चाहते हैं तो यहाँ से भाई साहब आप इसके एयर फैन की एडजस्टमेंट को घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। व्हील वगैरह की यदि हम बात करें तो स्टैंडर्ड साइज के हैवी ड्यूटी हैवी क्वालिटी वजनी व्हील इसके अंदर डबल व्हील यूज़ किए गए हैं, जिसके कारण ये जो multicrop thresher है भाई साहब पैंतीस पचास एच पी के ट्रैक्टर भी में चलने में बड़े आसानी से सक्षम, मतलब पैंतीस एच पी के ट्रैक्टर भी में बड़ी आसानी से चल जाएगा। साथ ही साथ क्वालिटी वाइज यदि हम बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने काफ़ी जगह रोल आउट किया हुआ है चेकर चादर्स वगैरह को, तो थिकनेस वगैरह और क्वालिटी वगैरह आपको काफ़ी स्टैंडर्ड देखने के लिए मिलेगी। चैनल वगैरह की यदि हम बात करें चेचिस वाले, तो यहाँ पर आपको ढाई से तीन और पाँच से छः इंची चौड़ा मोटा चैनल आपको देखने के लिए मिलेगा। इसके भाई साहब एक्सल्स वगैरह की यदि हम बात करें तो आपको काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी मजबूत एक्सल जो है कंपनी ने दिया हुआ है। टायर वगैरह की यदि हम बात करें तो आठ पच्चीस बाय कुछ आपको जो है इसके अंदर सोलह का टायर देखने के लिए मिल जाएगा। उसी के साथ साथ किसान भाइयों आपको भाई साहब इसके अंदर बेयरिंग्स वगैरह जो दिए गए हैं, हर एक बेयरिंग के ऊपर बेयरिंग टू बेयरिंग कंपनी ने इसके अंदर भाई साहब ग्रीसिंग पॉइंट दिए हुए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो झूला साफ्ट है, यहाँ पर आपको प्रॉपर भाई साहब malwa वगैरह की बैजिंग भी देखने के लिए मिलती है। तो malwa ही भाई साहब इस thresher को रोल आउट करता है, मैन्युफैक्चर करता है in in all over pan India. उसी के साथ साथ झूला साफ्ट के अंदर यदि हम बात करें तो हैवी ड्यूटी साफ्ट और मजबूत मोटी साफ्ट का यूज़ किया गया है। लोअर लिंकिंग पॉइंट के अंदर यहाँ पर कंपनी ने मल्टीपल एडजस्टमेंट दी हुई है, जिससे आप ट्रैक्टर की भाई साहब लिफ्ट के हिसाब से या कह दो भाई साहब हिच के हिसाब से मल्टीपल एडजस्टमेंट आप ले सकते हैं। कटिंग्स वगैरह की यदि हम बात करें तो C N C laserise machine से जो है कटिंग्स वगैरह की गई है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों इसके अंदर जो हमारी डोली होने वाली है, ये जो आप देख रहे हैं भाई साहब साइड टोकरी मॉडल है। तो साइड टोकरी मॉडल के अंदर भाई साहब इसकी टोकरी को ओपन डाउन करने के लिए डबल बेल्ट कंपनी ने दिए हुए हैं और दूसरी कंपनियों में जो है आपको सिंगल बेड्स वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर यदि हम बात करें भाई साहब, इसके डोलर डोली के अंदर जो है रोलर सिस्टम दिया गया है, उसी के साथ कंपनी ने इसके अंदर जो है चूहा सिस्टम लगाया हुआ है, जो कि पाँच से दस साल आपको लॉन्ग लाइफ देने वाला है और कभी ख़राब वगैरह भी होता है तो सिंगल बेल्टअप के माध्यम से ये चीज़ें रिपेयर की जा सकती हैं। फीडर सिस्टम की यदि हम बात करें तो हार्वेस्टर की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी फीडर सिस्टम का इसके अंदर यूज़ किया गया है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों, छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज़ों का ध्यान रखा गया है। भाई साहब, आप रोली डोली को जब आप रोल आउट करते हैं, शट डाउन कर देते हैं, उसके बाद आप जो है इन लोगों के माध्यम से इसको बंद कर सकते हैं ताकि रोड में चलते वक्त ये जो डोली है नीचे ना आए और संकीर्ण रास्तों से बड़ी आसानी से बाहर निकल जाए। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको जो सिंगल यूसी वेयरिंग दिया गया है, यहाँ पर आपको उसकी सिंगल पुल्ली देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ से भी जो है आप भाई साहब इसके ड्रम वगैरह को यहीं से खड़े खड़े देख सकते हैं। यदि आपको कुछ भाई साहब इसके ड्रम जाल वगैरह के अंदर कुछ सेटिंग्स वगैरह करनी है तो यहाँ पर खड़े होकर आप जो है सेटिंग कर सकते हैं। डबल शाफ्ट आधारित ये जो है multicrop thresher होने वाला है, तो यहाँ पर भी आपको जो है भाई साहब सिंगल पीस, हम यदि बात करें भाई साहब सिंगल पीस का आपको जो है कमर्शियल बेयरिंग देखने के लिए मिल जाता है, जो कि हैवी यूजेस के लिए जाना जाता है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों, इसके अंदर जो फ़ैन लगे हुए हैं, चार से पाँच फ़ैन लगे हुए हैं, उनके एयर सर्कुलेशन को आपको घटाना है, बढ़ाना है तो जस्ट इन लीवर के माध्यम से आप इसके किसी भी फ़ैन की हवा को कम या ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ से जो टूटी फूटी डंठल आने वाली है, उसी के साथ साथ किसान भाइयों यहाँ पर जो मेन फ़ैन हमारा होने वाला है, इसके भी आप एयर सर्कुलेशन को मल्टीपल एडजस्टमेंट के साथ में ले सकते हो। किसान भाइयों, एलिवेटर जो लगा हुआ है, इसके अंदर कंपनी ने पट्टा सिस्टम दिया हुआ है चैन सिस्टम के साथ में, जिसके कारण दाना वगैरह टूटता नहीं है। आप इस एलिवेटर से यदि हम बात करें तो कट्टे भी माल से ले सकते हैं। उसी के साथ साथ किसान भाइयों, आप इस एलिवेटर से ट्रॉली वगैरह पे भी माल गिरा सकते हैं। उसी के साथ साथ बात करें किसान भाइयों, यदि आपको सब्सिडी वगैरह की बात करें तो इसको जो है भारत के अंदर अलग अलग राज्यों में 50 परसेंट, पैंसठ परसेंट, सत्तर परसेंट तक की सब्सिडी वगैरह भी आपको जो है इस multicrop thresher के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। इस multicrop thresher से आप 2500 तरह की गीली एवं सूखी हर तरह की फसल जो है निकाल सकते हैं, जैसे कि उड़द, मूंग, धान, गेहूं, सभी तरह की ऑलमोस्ट गीली और सूखी फसल निकाल सकते हैं। तो किसान भाइयों, कैसा लगा आपको Farmland कंपनी की तरफ से आने वाला ये शानदार multicrop thresher? कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, फॉलो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय जवान, जय किसान।